यहां पे जो मोटार यूज किया जा रहा है इसे ब्लॉक जो एनी मोटार कहता है जिसके चिकनेस हम यूज करते हैं 3 mm इसको हम पूरी तरह से लगा लेंगे ब्लॉक्स के उपर यहां पे आपको एक चीज का ध्यान देना पड़ेगा कि जब आप ब्लॉक को जोईन कर रहे हो तो एक लेएं जहां पर अयां पर आपको आइज चाहिए इसको आपको अवाइट करना है अगर यहां पे कट आता है तो उपर वाली लेयर में कहीं और आना चाहिए इस चीज़ का खास तोर से ध्यान देना पड़ेगा ब्लॉक वर्क में कि आप यहां पे देख सकते हैं हम पर यहां पे एक आरा है इस लेयर में और वाली समय हम उसको हुआइट करहे है और नीचे वाली में पिर आप यहां पे अपना जोंत है जो जुएंट होता है आल्टरनेट इसमें आना-चाहिए यहां पर देखिए दोस्तों यह जो साइज है छोटा है जो अपने ब्लॉक का साइज है उससे भी यह वाली स्पेस जो है छोटी है तो हम इसके लिए क्या करेंगे अपने ब्लॉक को कटिंग कर लेंगे या अपना जो साइज है वो साइज लेके यहां पर हम उसको कटिंग कर लेंगे या फिर हम कटर मशीन यूज़ करके भी इसको अच्छी तरह से कट कर सकते हैं